Good morning my dear student. जैसा कि बेटा कल हम लोगों ने OrganicChemistry का पहला Topic स्टार्ट किया था, जिसको हम लोग Namenclature ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते थे। Namenclature में हमने पहला जो ऑर्गेनिक कंपाउंड को जो जिस तरीके से नेम लिखा जाता है वो है आईयूपीएसी और ट्राइवियल Namenclature, ठीक है। तो आईयूपीएसी हम लोगों ने स्टार्ट किया था बेटा। जो आईयूपीएसी का जो फार्मूला था, फार्मूला के अकॉर्डिंग हम लोगों ने कहाँ तक पहुँच चुका था। जैसे हम तुमसे बात करें, फार्मूला क्या था बेटा, प्रीफिक्स था। प्रीफिक्स में दो होती थी, primary prefix and secondary prefix, ठीक है, ये दो होती थी, प्लस रूट वर्ड होता था, याद आ रहा सब लोग को, और suffix first and suffix second, okay बेटा, ये होता था। ये फार्मूला था जिसके थ्रू हम लोग हम लोग जो है इजीली किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नेम लिख सकते हैं इंटरनेशनली, ओके बेटा। तो हम लोग रूट वर्ड पे चल रहे थे कि रूट वर्ड क्या होता है। तो रूट वर्ड की डेफिनेशन हम लोगों ने लिखी थी, क्या लिखी थी बेटा, it tells about number of carbon present in main chain is called root word, okay. अब बात आती थी बेटा मेन चेन क्या होती है, मेन चेन, ओके। तो मेन चेन क्या होती है बेटा, सबसे पहले मेन चेन रूट वर्ड में ही है मेन चेन, याद रखना, ठीक है। मेन चेन रूट वर्ड में ही है। तो आपको मेन चेन का सिलेक्शन किस तरीके से करना है ये मैं तुमको बता रहा हूँ कि मेन चेन क्या होती है। पहले तो हम लोग सीखेंगे मेन चेन। तो मेन चेन क्या होती है बेटा, लिखो the longest possible chain, longest possible chain is called main chain. The longest possible chain is called main chain in the organic compound. Longest possible chain जो होगी आ, किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में, वो क्या कहलाएगी, उसको मेन चेन कहेंगे। जैसे मैं तुमसे बात करूँ बेटा कि मेन चेन का सिलेक्शन, बहुत सारे बच्चे की यही सोच रहे होंगे कि मेन चेन क्या होती है। मेन मतलब मुख्य, चेन मतलब श्रृंखला, यानी कि मुख्य श्रृंखला क्या होगी। अगर, अगर कोई कंपाउंड है बेटा वो एक से अधिक चेन्स रख रहा है तो मेन चेन वो होगी जिसमें क्या हो, सबसे लंबी चेन श्रृंखला हो, ठीक है। जैसे मैं तुमसे बात करूं कि कार्बन है बेटा, तो कार्बन तो आपको पता है कि कैटेनेशन पावर होती है, सेल्फ लिंकेज पावर। तो इस तरीके से देखो ये है, हाँ? ये मेन चेन है कि नहीं बेटा बोलो। एक दो तीन चार पाँच। तो अब इसमें अगर तुमसे बात करें बेटा तो इसमें कोई श्रृंखला है क्या? कोई श्रृंखला नहीं है, इसमें केवल एक श्रृंखला है, तो यही मेन चेन होगी। ओके बेटा, अगर एक से अधिक श्रृंखलाएं हैं, जैसे मैं तुमसे बात करूं इसकी, ये, तो अब देखो एक दो तीन चार पाँच, एक तो ये श्रृंखला हो गई, एक तो एक मेन चेन, ये मतलब चेन हो गई, दूसरी कौन सी हो गई, एक दो तीन चार पाँच, दूसरी ये वाली हो गई, इसमें भी पाँच है, इसमें भी पाँच है, कोई भी एक आप यानी टोटल श्रृंखला कितनी, एक और दो, तो कोई भी एक मान लो, क्योंकि दोनों में नंबर ऑफ कार्बन सेम है। अगर नंबर ऑफ कार्बन सेम होते हैं तो कोई भी एक हम चूज कर लेते हैं मुख्य श्रृंखला के तौर पर, ठीक है बेटा। ये कौन सी हो गई, ये मान लिया तुम्हारी मेन चेन हो गई, ठीक है। ओके थ्री, अगर हम इस तरीके से कुछ लिखें बेटा, अब बताओ अब कितने श्रृंखलाएं हो गई बताओ बेटा। बहुत सारी श्रृंखलाएं हो गई, बहुत सारी चेन्स हो गई, बट सबसे लॉन्गेस्ट पॉसिबल चेन को आपको क्या करना है, कंसीडर करना है एज ए मेन चेन, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, सात हैं इस चेन में, इस श्रृंखला में सात कार्बन है। ओके बेटा, दूसरी श्रृंखला चूज करो, वन टू थ्री फोर, यानी कि ये वाले में चार केवल है, यानी ये होगी नहीं मेन चेन। दूसरी one two three four five, इसे ये भी नहीं होगी। One two three four five six, ये भी नहीं होगी। One two three four five six, ये भी नहीं होगी। यानी कि जो मैंने हम लोगों ने सेलेक्ट की है वो ही क्या होगी बेटा, मेन चेन होगी, ठीक है। तो अब एक चीज समझ लो कि अगर मैं तुमसे बात करूं कि ये जो, ये जो बेटा इस after selection of main chain remaining part is called prefix, यानी कि ये जो लिखे हुए हैं ये सब क्या हैं, ये प्रीफिक्स हैं, ठीक है।
तो मेन चेन क्या हो गई बोलिए? तो मेन चेन वो चेन होती है जिसमें नंबर ऑफ कार्बन क्या हो, मैक्सिमम हो, ठीक है, ओके। चलो अब हम कुछ क्वेश्चन तुमको मैं दूंगा जो आप लोगों को करना है, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन जैसे हम तुमको दे रहे हैं, ठीक है, चलिए बताइए, पहला क्वेश्चन करिए सबको। पहला क्वेश्चन, ये वीडियो को पॉज करके पहले तो आप उसको क्वेश्चन को सल-, अ, जो है, अ, सॉल्व करिएगा, उसके बाद मेरा वीडियो जो सॉल्यूशन है वो देखो, ठीक है। चलो अब मेरे हिसाब से आप लोगों ने इस क्वेश्चंस कर लिए होंगे। अब, अब क्वेश्चंस को मिलाने, आंसर को मिलाने के लिए हम लोग चेक करेंगे अपने आंसर को, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहले देखें कि लंबी चैन क्या है, one two three four five six, ये सबसे लंबी चैन है, लॉन्गेस्ट चैन है। क्या ये लॉन्गेस्ट चैन है क्या? नहीं। दूसरे तरीके से देख सकते हैं, one two three four five six seven होगा। इसमें कितने थे बेटा? One two three four five six ही थे। One two three four five six seven हो गए। क्या कहीं पे एट आ रहे हैं क्या? One two three four five six seven ही हो रहा है। One, one two three four five six ही हो रहा है। यानी कि ये जो लॉन्गेस्ट पॉसिबल चेन है कौन सी होगी? ये वाली होगी। यानी कि ये जो मैंने घेरा बना दिया है बेटा रेक्टेंगल टाइप का, वो होगा तुम्हारी मेन चेन। मेरे हिसाब से कुछ बच्चों ने किया होगा। ओके, चलिए इसमें बताओ, इसमें गिनो, पहले तो आप सीधी सीधी गिन लो, one two three four five six seven, one two three four five six, one two three four five six seven eight हो गए, one two three four five six seven eight, ये भी हो गए eight, one two three four five six seven eight nine. देख रहे हो बेटा, यहाँ से अगर इस तरीके चलो या इधर देखते हैं one two three four five six seven eight nine, तो चाहे इधर से ले आओ चाहे इधर से ले आओ, ठीक है, नाइन वाली सिलेक्ट करोगे, नाइन से ज़्यादा नहीं निकल रहे किसी भी श्रृंखला में। क्या टेन निकल रहे हैं क्या कहीं पे? नहीं। यानी ये तुम्हारी कौन सी हो गई बेटा? मेन चेन हो गई, ठीक है, ओके।
मेन चेन हो गई। अब देखो one two three four five six seven, one two three four five six seven eight nine, one two three four five six seven eight nine ten, one two three four five six seven eight nine ten, one two three four five six seven eight nine ten. तो टेन ही निकल रहे हैं, कहीं से भी जाओ। तो चाहे तो ये वाली ऐसे श्रृंखला मान सकते हो, this is called main chain. तो सबसे लंबी श्रृंखला वाली चेन ही क्या कहलाएगी आपकी, मेन चेन कहलाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, मेन चेन का सिलेक्शन कर सकते हो, ठीक है बेटा। तो इसको कहते हैं सिलेक्शन ऑफ मेन चेन। यहाँ पे हेडिंग डाल सकते थे कि मेन चेन क्या होती है, और यहाँ पे डाल सकते हो मेन चेन हमने तुमको बता दिया। और यहाँ पे ये जो, ये जो एग्जाम्पल थे यहाँ पे डाल सकते थे selection of main chain, main chain का सिलेक्शन, ठीक है, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से हम लोग क्या है मेन चेन का सिलेक्शन सीख गए हैं। कुछ एग्जाम्पल हम तुमको देंगे आफ्टर कंप्लीशन ऑफ वीडियो, जिनको आपको क्या करना है मेन चेन के तौर पे सिलेक्ट करना है, ठीक है, ओके बेटा। अब हम सीखने जा रहे हैं selection of main chain part two, ठीक है, selection of main chain part two. ये इम्पोर्टेंट है थोड़ा सा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें और इंट्रोड्यूस होंगी। लिखो, if, if organic compound, point one लिखो, if organic compound contain, if organic compound contain multiple bond, functional group, group Then during, during selection of main chain we select those chain in which multiple bond or functional group is present. ठीक है, तो if organic compound contain multiple bond functional group, then during selection of main chain we select those chain in which multiple bond or functional group is present. मतलब ये कह रहे हैं कि अगर मेन चेन का सिलेक्शन कर रहे हो, अगर इस टाइप के ऑर्गेनिक कंपाउंड है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर कोई भी, अ, मल्टीपल बॉन्ड है या क्रियात्मक समूह है, मतलब फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, तो आपको वो चेन कंसीडर करनी है जिसमें क्या हो बेटा, मल्टीपल बॉन्ड या तो आए या तो क्या आए, फंक्शनल ग्रुप आए। जैसे मैं तुमसे बात करूं एग्जांपल के तौर पे, मल्टीपल बॉन्ड मतलब क्या होता है? मल्टीपल बॉन्ड मतलब होता है बेटा डबल बॉन्ड या तो ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। और फंक्शनल ग्रुप मतलब क्या होता है? एफ जी मतलब होता है जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड सब लोग जानते होंगे, सी डबल ओ एच जिन बच्चों ने टेंथ में पढ़ा होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड, एल्डिहाइड, कीटोन, ये पढ़ा होगा ना बेटा, एल्डिहाइड सी एच ओ होता है, कीटोन सी ओ, इस तरीके से होता है, ठीक है। कीटोन मतलब ये होता है बेटा, ये कीटोन होता है, ठीक है, दोनों तरफ इसके वैलेंसी ग्रुप लगे होते हैं, ठीक है। तो ये फंक्शनल ग्रुप हो गए, बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप होते हैं, इसके मैं टेबल बनवाऊंगा जिसमें आप लोग इजीली इसको पहचान पाओगे। इ-, अभी तक तो इतना आप याद रखोगे कि, अ, सिलेक्शन ऑफ मेन चेन के दौरान अगर डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड आ रहे हैं तो, अ, उनका नामकरण किस तरीके से करोगे, वो मैंने तुमको बताया, उनका नामकरण बता रहा हूँ, उनका सिलेक्शन मेन चेन का सिलेक्शन उस, उस तरीके से करोगे जिसमें ये दोनों चीज़ें, अगर दोनों चीज़ें प्रेजेंट तो दोनों चीज़ें आनी चाहिए, और अगर एक चीज़ प्रेजेंट है, जैसे उस रिंग में केवल, अ, फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है तो फंक्शनल ग्रुप को लेते हुए मेन चेन का सिलेक्शन करोगे, और अगर मल्टीपल बॉन्ड प्रेजेंट है, डबल और ट्रिपल बॉन्ड, तो उसमें सिलेक्शन करोगे। ठीक है, जैसे मैं तुमसे एग्जांपल में बात करता हूँ और यहाँ डबल बॉन्ड मैंने लगा दिया, ठीक है, तो डबल बॉन्ड को कंसिडर करते हुए सबसे लॉन्गेस्ट रन देखना, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये वाली छः वाली हो गई। ठीक है, जैसे डबल बॉन्ड यहाँ लगा दिया और यहाँ लगा दिया इस तरीके से। तो हमेशा याद रखना बेटा कि अगर डबल बॉन्ड या मल्टीपल बॉन्ड एक से अधिक प्रेजेंट है तो आपको मेन चेन का सिलेक्शन वही चेन को करना है जिसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम डबल बॉन्ड आ सके, इस इररेस्पेक्टिव ऑफ की, अ, number of double bond main chain में, number of carbon main chain में कितने हो रहे हैं। आपको क्या चेक करना है कि नंबर ऑफ डबल बॉन्ड कितने प्रेजेंट हो रहे हैं मेन चेन में। ये चाहे कितनी भी हो, ब्रांचेस चाहे कितनी भी लंबी हो, चाहे सौ दो सौ हो तीन सौ, उससे कोई मतलब नहीं है, याद रखना इस चीज़ को। चाहे तो स्टार बना के पॉइंट लिखो कि, अ, if more than, more than, more than two या more than one multiple bond are present, are present, then we select, then we select main chain in which maximum number of multiple bonds are present. ठीक है, तो इस तरीके से क्या करोगे आप, चीज़ें देख लोगे कि क्या है, किस तरीके से हो रही हैं चीज़ें। ओके बेटा, चलो देखते हैं आगे।
चलो तीसरा एग्जाम्पल, एक दो तीन, इसमें नहीं है। अब क्या करोगे, अब तो तीन जगह है, तो आपको वो चेन सेलेक्ट करनी है जिसमें मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर डबल बॉन्ड आए और ब्रांचेस ज़्यादा हों। तो ये वाली ब्रांच ज़्यादा होगी, ठीक है। चाहे ये सेलेक्ट कर लो चाहे ये कर लो, दोनों एक ही सेम बात है, ठीक है बेटा। तो इस तरीके से कर सकते हो आप। और अगर फंक्शनल ग्रुप कोई प्रेजेंट है तो जैसे ये आ गया, तो आपको फंक्शनल ग्रुप को लेते हुए मेन चेन सेलेक्ट करनी है लॉन्गेस्ट वाली, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप लेकिन प्रेजेंट होना चाहिए, जैसे डबल बॉन्ड प्रेजेंट होना चाहिए वैसे ही फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होने चाहिए, याद रखना इस चीज को। ओके बेटा, चलो चलो हम होमवर्क दे रहे हैं, ठीक है, वो करके मेरे, मेरे पास भेजना, ठीक है बेटा सारे बच्चे। चलो बच्चों, ये आपका होमवर्क है जिसको आपको बहुत ही ईमानदारी के साथ करना है, ठीक है बेटा। Select the main chain, okay. ये पहला क्वेश्चन ये वाला है बेटा, हाँ ये पहला क्वेश्चन है जिसमें कोई भी डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, केवल सिंपल सिंगल बॉन्डेड है। इसमें डबल बॉन्ड दो जगह, हाँ दो जगह लगा है, डबल बॉन्ड यहाँ, डबल बॉन्ड यहाँ, और ये एक श्रृंखला है, मेन चेन वो है ब्रांच, ओके। एंड यहाँ पे एक फंक्शनल ग्रुप ये है जिसको एल्डिहाइड कहते हैं, ये कीटोन है और ये डबल बॉन्ड लगा हुआ है। तो आपको मेन चेन का सिलेक्शन किस तरीके से करना है ये आपको पता होना चाहिए। एंड यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे है functional group, double bond as well as functional group. तो आपको ये ऐसे, और यहाँ डबल बॉन्ड यहाँ भी लगा हुआ है, तो आपको बहुत ही ध्यान से चेक करना है किस तरीके से करना है, क्योंकि डबल बॉन्ड यहाँ भी प्रेजेंट है, यहाँ भी, और फंक्शनल ग्रुप भी प्रेजेंट है, तो आपको किस तरीके से मेन चेन का सिलेक्शन करना है, ठीक है, ओके। इसमें भी देखिए दो दो जगह पे C double O C double O लिखा है, यहाँ पे मैंने उल्टा लिख दिया, तो इसका मतलब घबराने की जरूरत नहीं है। तो आपको क्या करना है बेटा, मैक्सिमम नंबर ऑफ कार्बन देखने हैं और चेक कर लेना, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या था होमवर्क, जो होमवर्क मुझे करके भेजेगा मैं समझ जाऊंगा बच्चा मेहनत कर रहा है, ठीक है बेटा। चलो thank you.